हर कोई का एक ही सपना होता है कि घहर सांदार और बेमी साल बनाएं सभी का सपना होता है लेकिन आपको हम दिखाते हैं सबसे कम रुपे में एक मातर जारखन के साहिब गंजीला के राजमल परखंड के बुद्वरिया गाउं में एक ऐसा घहर है जो आपको सायद कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा ठीक है सांदार तरीका घहर बनाया है आप नीचे का जब लूग देखेगा तो कम से कम जरूर आधा घंटा तक एक करके जरूर देखेगा यानि डिजाइन से भरा हुआ घहर भरपूर है और आपको हम दिखाएंगे कि एक पीलर बनाने में दो दिन तिन दिन का समय लगा यानि कि तीन से चार साल लग चुका है मातर थिरी फलोर का घहर बनाने में और ये जो देख रहे हैं थर फलोर में चड़ने के लिए इस्टिल की सांदार सिरिया है डिजाइन तरीका का है देखने में लाजवाब है बिल्कुल सही तरीका का है और जो मिस्टिरिया है इस लिए लगाने के लिए बहुत ही बहतर तरीका से लगाया है एक चीज आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि जब भी आप सिडिया लगाएंगे तो इस्टिल कौन सा लेना है याद रखेगा जिंडल ग्रेट 304 लेना है ताकि इसमें कभी भी जीवन में जैंग नहीं लगेगा ठीक है तो संदार तरीका से आपको दिखाया जाएगा और इसके साथ-साथ घर का भी मोडल दिखाया जाएगा ठीक है तो घर का जो मोडल अंदर में रूम का जो डिजाइनदार कलर और जो फूल फूलिंग डिजाइन वाल पिपर से जो बना हुआ है आप देखकर चौक जाएंगे कि एक छोटा सा गाउं में इस तरह का घर जरूर आप असमंजस में पड़ जाईएगा यानि कि आप देख सकते हैं बड़े-बड़े सहर में नहीं होता है घर 30 मंजिला 20 मंजिला जरूर होता है लेकिन इतना डिजाइन देना हर कोई की वस की बात नहीं होता है ठीक है यह तो अभी आपको हम एक फ्यूचर दिखाएं है अगर आगे का दिरी से और अंदर के रूम का मोडल दिखाएंगे तो आप भी जरूर सोचने लग जाएगा कि नहीं मैं भी कभी भी बनाऊंगा तो इस तरह का घर बनाऊंगा यानि डिजाइन से भरा हुआ घर आपको एक छोटा सा गाउं बुद्वरिया में मिल जाएगा तो आगे का डिजाइन दिखने के लिए आप हमें कमेंट जरूर कीजेगा और इक्छा होगा तो सब्सक्राइब लाइक जरूर कीजेगा